हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Renault Kwid RXT top selling model की और इसके क्या Price रहने वाले, क्या Features हैं, सभी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अंदर बैठने के बाद एक फीलिंग आती है, इसमें लग्जरी फीलिंग आती है। अगर फ्रंट से भी बॉनेट को देखा जाए तो काफ़ी अच्छा बॉनेट इसका दिखाई देता है। फ्रंट लुक, फ्रंट बम्पर और लाइटों की प्रोफाइल काफ़ी बेस्ट है। यानी कि इसका कंपेयर किया जाता है आल्टो से, आल्टो से तो बहुत ज़्यादा बेहतर है ये कार। एक एक Features मैं इसी वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ सैंतीस सौ इकतीस एम एम मिलेगी और विड्थ पंद्रह सौ अस्सी एम एम के समथिंग आपको मिलेगी। हाइट इसकी चौदह सौ चौहत्तर एम एम मिलेगी और इसमें आपको, अ, वेट छः सौ निन्यानवे के जी मिलेगा। और यहीं पर बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इंजन इसमें नौ सौ निन्यानवे सी सी वाला 1.0 एस सी वाला मिलता है, जो सड़सठ पॉइंट छः B H P power generate करता है बयालीस सौ पचास आर पी एम पर। Renault का लोगो मिल जाता है। और यहाँ पर देखते हैं तो chrome grille, indicator, L E D D R L और यहाँ पर कुछ इस टाइप से आपको हेलोजन हेडलैम्प यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। फ्रंट में बम्पर ब्लैक कलर में मिलता है, नीचे से कुछ कार हल्की सी कवर है, बाकी नहीं है। और ग्राउंड क्लियरेंस इसके अंदर आपको एक सौ चौरासी एम एम का देखने के लिए मिलेगा। फ्रंट लुक काफ़ी अच्छा है, प्रीमियम लुक यहाँ पर दिखाई देता है। और ये आप देखेंगे तो ऊपर की साइड में एक ही वाइपर देखने के लिए मिलेगा, लेकिन मिलता काफ़ी हैवी है, आप खुद देख सकते हैं इसको। और यहाँ पर देखते हैं टायर प्रोफाइल की बात करें तो इस कार के अंदर ज़्यादा बड़े टायर नहीं मिलते, सिंपल टायर मिल जाते हैं और इसमें व्हील कवर मिल जाता है। यहाँ पर देखते हैं तो रियर व्यू मिरर पर इंडिकेटर मिलता है, rear view mirror different colour में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। ऊपर के साइड में देखेंगे तो यहाँ पर एसेसरी अलग से लगी हुई है और इस कार के अंदर कीलेस एंट्री के साथ में गेट को ओपन करते हैं। सिंगल टोन में गेट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं, यहाँ से लॉक अनलॉक कर सकते हैं और गेट को ओपन करने का ऑप्शन यहाँ से मिलेगा और बंद करने का ऑप्शन यहाँ से मिलेगा, पकड़कर खींचने का। और कुछ स्पेस बोतल होल्डर का ऑप्शन मिल जाता है। स्पीकर इसमें आगे आपको मिल जाते हैं फ्रंट में। और यहाँ पर तीन पैंडल मिल जाते हैं। बॉनेट को ओपन करने का ऑप्शन यहाँ से मिल जाएगा आपको। और यहाँ से आप रियर व्यू मिरर को सेट कर सकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आपको एसी वेंट मिल जाते हैं। और यहाँ पर देखते हैं तो सीट प्रोफाइल की थोड़ी बात की जाए तो यहाँ पर देखेंगे तो हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, आगे पीछे भी कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है इस कार के अंदर। और सीट बेल्ट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। और अंदर बैठ के देखेंगे तो अंदर बैठने के बाद यहाँ पर स्टीयरिंग पर की का ऑप्शन मिल जाएगा, Renault का लोगो मिल जाता है, एयरबैग मिल जाता है। और यहाँ से म्यूज़िक को आप कंट्रोल कर सकते हैं और वॉइस कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा इसमें। तो ये कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं। यहाँ से कॉल को कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर सारे Features मिल जाते हैं और इधर से आप लाइट, लाइट को जला सकते हैं, इंडिकेटर जला सकते हैं, यहाँ से वाइपर चला सकते हैं। और यहाँ पर ग्लव कंपार्टमेंट के अंदर touch meter, electronic multi trip meter, digital clock और डिजिटल ऑटोमीटर जैसे फंक्शन मिलते हैं। लो फ्यूल वार्निंग लाइट का भी ऑप्शन मिल जाता है इसके अंदर। यहाँ पर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से पूरी प्रोफाइल आपको देखने को मिलेगी, तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है और पूरा डैशबोर्ड काफ़ी अच्छा है। ऊपर की साइड में दो एसी वेंट मिलते हैं और यहाँ पर आठ इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिलता है, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कार प्ले वाला, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है और इसमें आपको यूएसबी ऑक्सिलरी का इनपुट का ऑप्शन मिल जाएगा। चारों इंडिकेटर को साथ जला सकते हैं, पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है और लॉक अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ से एसी और हीटर का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं मिलता यहाँ पर, सिंपल वाला एसी का पूरा सिस्टम मिल जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल ऐसी है, बारह वोल्ट का आउटलेट, यूएसबी ऑक्सिलरी इनपुट का ऑप्शन और यहाँ पर कुछ स्पेस, कप होल्डर टाइप और फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में यहाँ पर गियर बॉक्स का लीवर मिल जाएगा। और पीछे की साइड में देखेंगे तो ये वैसे काफ़ी स्मूथ है और हम पीछे की साइड में देखते हैं तो यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाता है और यहाँ पर आपको आ, सीट बेल्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और ऊपर की साइड में डे नाइट वाला मिरर मिल जाता है और लाइट मिलती है, यहाँ पर आप इसको जला सकते हैं। यहाँ पर माइक मिल जाता है, सनवाइज़र यहाँ पर मिलेंगे, लेफ्ट और राइट में दोनों साइड में आप ये देख सकते हैं तो कुछ इस टाइप से मिल जाते हैं, लेकिन वैनिटी मिरर इस पर नहीं मिलते और यहाँ पर हैंडल भी पकड़कर बैठने के लिए नहीं मिलेंगे। तो ये सारी प्रोफाइल राइट साइड से कुछ ऐसी थी जो मैंने आपको दिखाई। अब हम दूसरे वाले गेट पर चलेंगे और वहाँ पर देखेंगे क्या-क्या फंक्शन हमें वहाँ पर मिलते हैं इस कार के अंदर। तो यहाँ पर हम इसको ओपन कर लेते हैं और ओपन करेंगे कीलेस एंट्री के साथ में ओपन करेंगे तो ये कीलेस एंट्री मिलती है, तो एक अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। गेट को ओपन करने के बाद कुछ सिंगल टोन में यहाँ पर सफाई चल रही है और एक मिनट एक मिनट और यहाँ पर कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। तो लॉक अनलॉक कर सकते हैं और यहाँ से ओपन कर सकते हैं, यहाँ से पकड़कर बंद करेंगे, कुछ स्पेस यहाँ पर आपको मिल जाएगा और कप होल्डर टाइप मिल जाता है और यहाँ से आपको एसी वेंट मिल जाता है, KWID लिखा हुआ है और यहाँ पर एयर बैग आपको मिलेगा और ग्लव बॉक्स ओपन करके दिखाता हूँ तो ये कुछ इस टाइप से मिलता है ये। और सीट प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो एडजस्टेबल वाली सीट है और यहाँ पर आपको सीट बेल्ट का भी ऑप्शन मिलेगा। हेडरेस्ट सिंपल है, इसमें एडजस्टेबल वाले नहीं हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से थी। सीट कवर यहाँ पर अलग से लगे हुए हैं डिफरेंट कलर में। ऊपर की साइड में पावर एंटीना और यहाँ से गेट को ओपन करते हैं बैक गेट को, तो ये भी बिल्कुल सेम ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से थी। और अंदर की साइड में अगर देखा जाए कि हमें क्या-क्या मिलता है तो वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर एक बेंच टाइप सीट मिलती है पूरी और यहाँ पर हेडरेस्ट मिल जाते हैं सिंपल वाले, सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है। और स्पेस देखेंगे तो कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। तो स्पेस ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं तो स्पेस ठीक है, कोई कम स्पेस इस कार के अंदर नहीं है। हैंडल मिल जाते हैं पीछे की साइड में दोनों सीटों की तरफ पकड़ कर बैठने के लिए। बात कर लेंगे इस कार के सेफ्टी फीचर की, तो इस कार के अंदर आपको एबीएस सिस्टम मिलता है, centre lock, power door lock, दो एयरबैग मिलते हैं, seat belt warning, tracker control मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ट्रैकर कंट्रोल मिल जाता है। एडजस्टेबल सीटें हैं, tyre pressure monitor, crash sensor, engine check warning, EBD और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबल कंट्रोल। और पीछे के साइड में कैमरा मिलेगा, वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। स्पीड अलर्ट और speed sensing auto door lock जैसे फंक्शन इसमें Features मिल जाते हैं सेफ्टी के नाम पर। फ्रंट का कुछ डैशबोर्ड इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा और पीछे का डैशबोर्ड ब्लैक कलर में कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है, जैसी छोटी कार है तो इसमें काफ़ी अच्छे Features मिल जाते हैं और स्पेस भी काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। तो ये कुछ इस टाइप से था। और यहाँ पर आपको पीछे वाले टायरों के अंदर ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे। 1.0 लीटर इंजन वाला इंजन है इस कार के अंदर, तो वो लिखा हुआ है। और यहाँ से कुछ इस टाइप से आपको लाइट प्रोफाइल मिलेगी और यहाँ से बूट स्पेस ओपन नहीं हो सकता क्योंकि मैं एक बार देख लेता हूँ, वैसा होगा नहीं तो, क्योंकि इसमें की लग कर ही ओपन होगा बूट स्पेस, तो यहाँ से नहीं होगा, मैंने आपको बता दिया। और ये कुछ इस टाइप से पूरी प्रोफाइल दिखती है। तो बूट स्पेस इस कार के अंदर काफ़ी बड़ा मिलता है, 280 लीटर के समथिंग बूट स्पेस मिल जाता है। और यहीं पर आपको KWID लिखा हुआ है और Renault लिखा हुआ है, यहाँ पर Renault का लोगो है, कैमरा है, यहाँ पर की लगाकर ओपन कर सकते हैं। रियर पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और डिफरेंट कलर में यानी कि ब्लैक कलर में बम्पर, रिफ्लेक्टर और ये कुछ इस टाइप से सारी प्रोफाइल मिलती है। नीचे की प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। Features काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है इस कार के अंदर। और पीछे से देखते हैं तो यहाँ पर लाइट मिल जाती है और यहाँ पर ये लाइट है कुछ इस टाइप से, डिफॉगर का और वाइपर का ऑप्शन पीछे वाले मिरर पर नहीं मिलता। और यहीं पर फ्यूल टैंक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। बात करते हैं इस कार के Price की, तो एक्स शोरूम कीमत इसकी पाँच लाख सड़सठ हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी और वहीं पर ऑन रोड कीमत छः लाख चालीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।